तो आज Indian bike driving three D में आया है लावा गॉड, जिसको मारने के लिए बुलाना पड़ सकता है अपन को आइस गॉड।
ए फ्रैंकलिन, तुझे पंद्रह अगस्त को अवार्ड के मिल गया, तुझको मेरे से ऊपर उठ गया क्या? बिजनेसमैन के ऊपर है क्या तू, पुलिस वाले?
अरे भाई मैंने कब बोला मैं तेरे से ऊपर हूँ भाई? यार ये क्यों मेरे को मार रहा है पता नहीं यार।
तुझे तो साले फ्रैंकलिन मैं जान से मार दूंगा, मेरी जेड एक्स टेन are वापस दे।
क्या तेरी जेड एक्स टेन are? भाई साहब मेरे को पुलिस वालों को कॉल करना पड़ेगा। वैसे मैं भी भाई पुलिस में हूँ, इसको ये भर ही देता हूँ दो तीन, फिर पुलिस वाले आएंगे इसको उठाकर ले जाएंगे। साला बेवड़ा किधर से आया पता नहीं, क्या कर रहा है। जेड एक्स टेन are दे, वो दे, ये दे। भाई पुलिस वाले आ चुके हैं और इसको उठा के ले जाओ साहब। हाँ भाई साहब, साहब क्यों बोल रहा हूँ भाई साहब, मैं भी तो पुलिस वाला हूँ और मैं उनसे ऊपर का मतलब ऊपर नीचे कुछ नहीं होता, जाने दो। लेकिन मैं साहब खुद हूँ भाई साहब, पहले बोल दूँ। और ये मेरे घर के बाहर क्या है पता नहीं, मेरे को लगता है गाइस ये पंद्रह अगस्त के होते ही ना मेरे साथ कुछ अलग ही भाई साहब हो रहा है। मतलब पता नहीं क्या क्या भेज रहे हैं मेरी जान लेने के लिए, पता नहीं कौन भेज रहा है कौन नहीं, जाने देते हैं। और मैं अभी सीधा निकलता हूँ भाई साहब एयरपोर्ट की तरफ, क्योंकि अपन को जो है ना एक बिजनेस मीटिंग भी करनी है भाई साहब आज कंस्ट्रक्शन साइड की ओर, क्योंकि तुमको पता है तुम्हारा भाई पुलिस वाला है, साथ साथ में कंस्ट्रक्शन का बिजनेस भी संभालता है। इस वजह से आज थोड़ी सी गाइस पुलिस से मैंने जो है ना मतलब दोपहर को मैं पुलिस स्टेशन जाऊंगा, अभी के लिए तो मैं इस जट से जा रहा हूँ भाई साहब अभी अपने कंस्ट्रक्शन साइड की तरफ। भाई मतलब ज़िंदगी हो तो ऐसी, मतलब भाई मैं आज कंस्ट्रक्शन साइट पे नहीं जा सकता और मेरे को पुलिस स्टेशन के एक कॉल आया है कि बहुत बड़ी जो है दिक्कत आ चुकी है फ्रैंकलिन, तू जल्दी से जल्दी हो सके तो पुलिस स्टेशन में आ जा। तो गाइस मैं अभी कंस्ट्रक्शन साइट पे तो नहीं जाऊंगा और मैंने कपड़े भी पहन लिए। अभी फटाफट से जो हूँ ना मैं जाने वाला हूँ अपने पुलिस स्टेशन की तरफ और देखता हूँ भाई वहाँ पर क्या दिक्कत हुई है और क्या नहीं यार पता नहीं। वैसे गाइस मैंने सुबह एक बेवड़े को मारा था और पुलिस वालों ने उसको पकड़ के ले गया था, मतलब पुलिस स्टेशन में वो होगा अभी भी, तो उसको भी ढूंढते साले को किधर है और किधर नहीं। भाई अभी पुलिस स्टेशन में मेरे को क्यों बुलाया मुझे पता नहीं। भाई आराम से चलते हैं, अभी यहाँ पर से अच्छे से टर्न मारेंगे भाई, अभी तो ठुकते ठुकते बचे। ओके भाई साहब ये पुलिस स्टेशन के बाहर कौन खड़ा है ये पता नहीं। अपनी गाड़ी भी बहुत तेजी से गाइस ठुक चुके हैं और भाई टूट भी चुके हैं सामने की साइड से। अभी देखते हूँ मैं पुलिस स्टेशन के जाने के बाद भाई क्या होता है और क्या नहीं।
अरे फ्रैंकलिन आ गया, इसको बताओ क्या क्या हुआ और क्या क्या नहीं, यही ठीक करेगा अभी। अरे फ्रैंकलिन अपने सिटी की तरफ जो है ना आ गया है लावा गॉड, जिसको मारने के लिए अपन को जो है ना लाना पड़ेगा आइस गॉड।
क्या ये लावा आइस क्या है भाई साहब, मेरे ध्यान नहीं था, मैं तो जेल में देख रहा था भाई वो कैदी है या नहीं।
अरे वो कैदी वैदी को जाने दे फ्रैंकलिन, तुझे जो है ना अपनी ट्रेन रोकनी पड़ेगी, लेकिन उससे पहले तुझको एक मटका लाना पड़ेगा जो कि तेरे को मिलेगा रैंप के ऊपर।
ओके सो मैं समझ गया भाई साहब, मतलब शहर में आया है लावा गॉड और उसको मारने के लिए मेरे को लाना पड़ेगा आइस गॉड, ऐसा ही ना?
हाँ हाँ फ्रैंकलिन, लेकिन तुझे जो काम है ना ये वाला ट्रेन निकलने से पहले करना पड़ेगा।
ओके मैं भाई ट्रेन निकलने से पहले ये काम कर देता हूँ गाइस, और उस आइस गॉड को लेकर आने की पूरी जिम्मेवारी अभी तुम्हारे भाई को मिल चुकी है। अभी देखता हूँ भाई साहब मैं ला पाता हूँ या फिर नहीं। और ये जो बाइक है ना गाइस, ये पुलिस स्टेशन की स्पेशल बाइक है जो कि एक स्पेशल पुलिस ऑफिसर को मिलते हैं तुम्हारे भाई की तरह। और अभी अपन को पंद्रह अगस्त के दिन जो है ना गाइस, मतलब कल ही अपन को अवार्ड भी मिला है, तो इस वजह से अपन को ये सारे काम जो है ना करने पड़ते हैं। जो भी सिटी के ऊपर मतलब कुछ बीमारी बीमारी या फिर कुछ डेंजर आ जाता है ना, तो मेरे को रोकना पड़ता है। तो यहाँ पर गाइस इस वाली साइड से अपने चले जाते हैं अभी सबसे ऊपर, लेकिन इस वाली साइड से जाना हार्ड है। लेकिन फ्रैंकलिन को गाइस आसान चीज़ें पसंद भी नहीं है। वैसे भाई मैं ज़्यादा फेंक रहा हूँ, लेकिन ज़्यादा फेंक इस वजह से रहा हूँ क्योंकि मैं कर सकता हूँ भाई। तो फटाफट से यहाँ पर से गाड़ी घुमाते हैं अभी। ओके तो यहाँ पर तो अपन आ चुके हैं और भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा किधर जाओ और किधर नहीं। ओके ओके अपन को गाड़ी जो है ना गाइस सामने साइड लगा के रख देनी है। जैसे ही भाई साहब वो सामने वाले रैंप पर आएगा ना, वैसे ही मैं फुल पिकअप के साइड अपनी स्पीड दे दूंगा, फटाफट से दे दूंगा गाइस अभी। ओके भाई साहब यहाँ पर से तो मैं निकल चुका हूँ। धीरे धीरे करके अपन को सारी मुश्किलों को पार करना है। यहाँ पर भी गाइस अपनी कार मतलब बाइक जो है ना वो जंप खा के आ चुकी है भाई साहब। और वो मटका कहाँ पर रखा हुआ है ये भी मुझे नहीं पता पहली बात तो। तो फटाफट से मैं यहाँ पर से अभी अपन को जाना है लेफ्ट साइड की ओर। ओके यहाँ पर लेफ्ट साइड की वही फुल स्पीड से मेरे को भगानी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर से जंप जो है ना गाइस वो बहुत बड़ी जंप खानी और सामने की साइड टर्न भी है, अपनी गाड़ी गिर भी सकती है। भाई मैं मैं तो कहता हूँ भाई ये वाली साइड से होऊंगा तो होऊंगा, वरना मैं सीधे आपको लेके चलूंगा दूसरी वाली साइड, वहाँ पर से जंप मारेंगे। यहाँ पर गाइस अपनी जंप तो मैंने खा ली, अभी पता नहीं ये पहुँच पाएंगी या फिर नहीं। ओके भाई वो वाली साइड से तो गाइस पहली बार में नहीं पहुंचे, अभी फिर से मैं जंप मारने की पूरी ट्राई कर रहा हूँ। अभी गाइस पहुंच जानी चाहिए ऊपर की साइड, मेरे को लगता है इस बार पहुंच जाएंगे आराम से, क्योंकि गाड़ी की स्पीड बहुत ज़्यादा तेज है। और यहाँ पर जो है ना गाइस तुम्हारा भाई पहुंच चुका है, लेकिन यहाँ पर मेरे को मटका तो कहीं पे रखा हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। ओके मैं देखता हूँ इधर उधर शायद से मिल जाए किधर भी। ओके भाई साहब ये वाली साइड से मेरे को लगता है कि यही वाली साइड पे अपन को मिलेगा, लेकिन दिखाई तो नहीं दे रहा है। मेरे को लगता है कि पास जाके अपन को देखना पड़ेगा। तो थोड़ा सा मैं आगे निकल जाता हूँ। मैंने सुना है कि यहाँ पर गाइस बंदे गिर जाते हैं और वहाँ पर गाइस सामने की साइड अपन को मटका मिल गया। अबे भाई मैं गिर तो गया हूँ, लेकिन अभी तक मेरे सामने मटका तो नहीं आया है। Let's go, मैं उठ चुका हूँ। यहाँ पर गाइस सही में जो है ना मुझे अभी मट मटका तो नहीं, एक अंडा दिखाई दिया है जिसके अंदर भाई साहब वही वाला जो आइस गॉड है ना वो हो सकता है। तो मैं फटाफट से अंडा लेकर के चलता हूँ। अभी अंडा अपन को गाइस गलती से मैंने मटका सुन लिया होगा, उसने अंडा ही बोला होगा पुलिस वाले ने। मतलब अब भाई साहब अभी मैं इसको लेकर के चलता हूँ फटाफट से जो है ना अपने ट्रेन की तरफ। और ट्रेन जाने से पहले अपन को जो है ना वहाँ पर से मतलब वो वाला अंडा उस ट्रेन के अंदर जाना मतलब रख के रख के आना है उसे ट्रेन के अंदर, लेकिन ट्रेन स्टेशन से निकलनी नहीं चाहिए भाई साहब, क्योंकि ट्रेन अगर निकल गई ना तो उसको रोकना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, ये तो तुमको भी पता है। यहाँ पर से गाइस मैं सीधी गाड़ी अपनी नीचे कूदा दो फटाफट से और निकलता हूँ भाई साहब इस वाली साइड से। भाई किधर से कूदा कुछ समझ में नहीं आ रहा, इधर से जा सकती है अगर गाड़ी ऊपर की साइड। ओके यहाँ पर से डाल के देखता हूँ मैं एक बार। यहाँ पर से मुझे लगता है ऐसे तो नहीं जाएंगे, अपन को थोड़ी सी गाड़ी को जो है ना अपने मतलब बाइक को पीछे लगाना है और पीछे लेके भाई साहब फुल स्पीड में इसको रेस दूंगा। गाइस कौन सी बाइक आप कमेंट में जरूर बताना, और इससे पहले अपने पास नीली बाइक की वो भी कौन सी कंपनी की है ये भी जरूर से बता देना। तो Indian bike driving three D खेलने में किन किन को मजा आता है ये भी भाई साहब लाइक कर देना जिनको भी मजा आता है, और ऐसे वीडियो देखने में किन को मजा आता है वो सब्सक्राइब भी कर देना। तो भाई साहब यहाँ पर अपन अपना मिशन नहीं भूलेंगे भाई इस बातों के बीच में। तो यहाँ पर से गाइस मेरे को नीचे जाने का रास्ता नहीं मिल रहा है, इस वजह से मैं सीधे अपनी बाइक अभी नीचे ही कुदाने वाला हूँ। यहाँ पर से कोई रास्ता तो मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। वैसे भी भाई साहब किधर से कूदा मेरे को भी डर लग रहा है यार। ओके तो भाई साहब मैं उतर के एक बार इधर उधर देख लो अपन को किधर से कुदानी चाहिए और किधर से नहीं। और भाई साहब मुझे तो याद आ गया कि अपन को ट्रेन से पहले भी इधर से निकलना है, मतलब ट्रेन भी निकलनी चाहिए। मैं भाग भाग के देखता हूँ भाई साहब। अजी अभी मुझे भाई कोई आइडिया नहीं है किधर से कूदा और किधर से नहीं। मैं तो गाइस गाड़ी पे बैठने वाला और सीधा कुदाने वाला हूँ अभी, क्योंकि अगर मेरे को ज़्यादा वक्त हो गया ना तो ट्रेन स्टेशन से निकल जाएंगे, फिर कभी भी भाई साहब अपना जो है ना आइस गॉड नहीं आ पाएगा, क्योंकि लावा गॉड जो है ना शहर के मतलब शहर के किनारे पे पहुंच चुका है भाई साहब, कहीं भी कभी भी वो अंदर आ सकता है। इस वजह से मैं जो है ना अपनी बाइक को कहीं से भी कुदाने वाला हूँ भाई साहब। Let's go. तो मैं जो है ना भाई अभी सीधी रेस देने वाला और सीधा जो है ना इसको कुदाने वाला इसके ऊपर से, मुझे भी पता है ऊपर से तो नहीं कूदी और ठीक से भाई साहब ये लैंड भी नहीं हुई, मेरे को लगता है लैंड भी नहीं हुई भाई साहब। अभी तुम्हारा भाई को गाइस लगने वाली है। ओके सो मैं मरने जाऊँ भाई साहब, थोड़ी बहुत कमर में दर्द है लेकिन फटाफट से मैं उठ जाता हूँ। मेरे को भाई साहब फटाफट से ट्रेन से पहले पहुंचना है वहाँ पर। मेरे को लगता है गाइस ये बाइक अपनी काम नहीं देंगी को रास्ते में कोई अगर अपन को सुपर कार मिल जाती है ना उसको भाई पहले के वो सुपर कार अपन चोरी कर लेंगे उसके मतलब किसी से भी पास से अपन को सुपर कार मिल गई ना तो मैं सुपर कार लेके ही जाऊंगा, क्योंकि सुपर कार की स्पीड इससे भी ज़्यादा होती है। वैसे सामने की साइड में कोई सुपर कार तो दिखाई दे रही है लेकिन ये नहीं उठाते अभी तो भाई साहब इससे ही काम चला लेते अपन। फटाफट से भाई इधर से निकलते हैं क्योंकि ट्रेन से पहले अपन को पहुंचना है भाई। वो अंडा तो मिल चुका है लेकिन वो अंडा अगर अपन ट्रेन को नहीं दे पाए ना तो फिर आइस गॉड कभी नहीं आ पाएगा। तो मैं बहुत तेज़ी से शॉर्टकट मार के आ चुका हूँ। यहाँ पर से अपनी जो है ना कार नहीं आ सकती थी, इस वजह से मैंने जो है ना फटाफट से भाई साहब यहाँ पर से अपनी बाइक ही घुसा दी और शॉर्टकट तरीके से एकदम। और यहाँ पर अपन को ठुकना भी नहीं अभी क्योंकि अपन को बहुत ज़रूरी काम है भाई साहब, इस वजह से मैं पुलिस स्टेशन से वापस नहीं गया। और यहाँ पर मेरे को एक कार वाला दिख चुका है भाई, इसको फटाफट से उतारता हूँ मैं। भाई बहुत अर्जेंट काम है, एक मिनट तेरी कार दे दे बस।
एक मिनट तेरी कार दे दे, निकलना भाई बाहर जल्दी। ओके गाइस इसको मैंने बाहर निकाल दिया है भाई, ये गलती से गाइस फेंक दिया मैंने इसको नीचे, उसको लगा होगा नहीं वैसे गाइस। तो फटाफट से अपनी कार में भगाता हूँ फुल स्पीड में अपनी स्टेशन की तरफ, रेलवे स्टेशन की तरफ। यहाँ पे शॉर्टकट कोई है क्या? मुझे शॉर्टकट तो भी नहीं दिखाई दे रहा। ओके गाइस यहाँ पर से फटाफट से अपनी भगाता हूँ मैं। और यहाँ पर से मेरे ख्याल से ट्रेन तो अभी मेरे को खड़ी दिख रही है, लेकिन ट्रेन गाइस यहाँ पर जो ना निकल चुकी है अभी अभी ट्रैक से, थोड़ी मेरे को देर हो चुकी है। अभी इसको रोकना जो है ना भाई बहुत ज़्यादा मुश्किल भरा काम है। और ये कार गाइस उसको पीछे छोड़ पाएंगी या नहीं ये भी मुझे नहीं पता। वो अगर गाइस अपने पास बाइक होती ना फिर तो ये भाई कभी भी पीछे नहीं छुट्टी ये वाली ट्रेन। इस वजह से बोलता हूँ भाई साहब कार मिल गई ना तो बहुत अच्छी बात हो गई। ये कार की स्पीड भी बहुत ज़्यादा है और ये गाइस आराम से इसको पीछे छोड़ सकती है। पीछे छोड़ ही दिया मतलब समझो तुम, इसको सामने में जाके टक्कर मारूंगा तो ये ट्रेन मेरे ख्याल से थोड़ी तो गाइस इसकी स्पीड जो है ना अपने कंट्रोल में आ सकती है। ओके let's go, इसको टक्कर मार के देखते हो अभी। ये भाई साहब इस टक्कर से तो इसको गाइस कुछ नहीं हुआ, बस थोड़ी सी स्पीड इसकी कम तो हुई है, लेकिन मेरे को लगता है कि इसके सामने जाके अपन को खड़ा होना पड़ेगा। खड़ा मतलब कि इस कार को खड़ा करना पड़ेगा, फिर जाके इसकी ट्रेन की जो स्पीड है ना वो थोड़ी बहुत कम हो सकती है। और इसकी कार की स्पीड के सामने भाई इसकी ट्रेन की स्पीड कुछ नहीं है। ये तो भाई अपन को पता चल गया। शुक्र है उस आदमी का जिसने अपन को ये कार दी, वैसे दी तो नहीं थी, छीनी थी मैंने। ओके भाई साहब ट्रेन इतनी तगड़ी टक्कर मार दी ना इसको कार को कि कार भाई साहब चकना चूर होते होते बची है। लेकिन ट्रेन की स्पीड भी भाई साहब अभी बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है, आप देख सकते हो। वैसे भाग भी बहुत तेज, लेकिन स्पीड तो भाई पहले से बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। अभी अगर मैं और दो टक्कर मारूंगा ना ट्रेन अपने आप मेरे ख्याल से रुक जाएगी गाइज। मैं देखता हूँ अभी ट्रेन रुक पाती है नहीं। एक और बार मैंने इसके आगे खड़ी कर दी और एक बार और भाई साहब इसका मतलब पुर्जे फेफड़े एक हो गए भाई साहब इस कार के। लेकिन कार को भी मानना पड़ेगा, इसको भी कुछ नहीं हो रहा भाई साहब। मेरे को लगता है गाइस अभी लास्ट टक्कर हो गई, ट्रेन भाई साहब रुक जाएगी मेरे ख्याल से, क्योंकि ट्रेन की स्पीड थोड़ी थोड़ी करके कम तो हो रही है। अभी लास्ट बार इसके आगे जाऊंगा भाई साहब और लास्ट बार जो है ना इसको रोकने की ट्राई करूंगा। रोकने की ट्राई का मतलब वो रुकी जाएगी मेरे ख्याल से, इस बार से रुकनी चाहिए भाई साहब ये। वैसे गाइस सामने जाके खड़ी कर देता हूँ, थोड़ी बहुत ज़्यादा सामने लेके जाता हूँ अपनी कार को फुल स्पीड में। और यहाँ पर अभी जो है ना एक खतरनाक सा ट्रैक पर ही इसको रोक देता हूँ एकदम कुछ इस तरीके से। ये रुक चुकी है। अभी उतरता हूँ मैं कार से नीचे और अभी जो है ना भाई ये ट्रेन जो है ना गाइस रुक चुकी है, आप देख सकते हो। लेकिन वो कार की बदौलत ही रुकी है, आप देख सकते हो। कार को सामने की साइड से जो है ना मतलब लेकर चली गई, कितनी दूर घसीट कर चली गई है। और अभी जो है ना मेरे को इसके अंदर अपना अंडा रखना है और मेरे को खुद को गाइस ये ट्रेन जो है ना यहाँ पर से निकालनी है। उस अंडे को भाई फूट मतलब वो ट्रेन में ही फूट सकता है कि उस ट्रेन में ही भाई साहब वो आइस गॉड है और लावा गॉड है, वो दोनों की फाइट भाई साहब अभी होने वाले कुछ ही देर में। बस ये वाला अंडा अपन को इस ट्रेन के अंदर रखना है बस। अपन को भाई जितना काम बोला है ना पुलिस वाले ने उतना काम करना है बस, बाकी मेरे को कुछ नहीं पता वो भाई साहब आइस गॉड कैसे आएंगे और कैसे नहीं। यहाँ पर बैठते कैसे, लेकिन वन सेकंड मेरे को देखने दो।
कैब वन तो लिखा हुआ है। ओके यहाँ पर गेट था, मैंने भाई इसको खोल दिया है, इसके अंदर बैठ चुका हूँ। तो अभी जो ना अंडा मैंने जो फटाफट से इसके अंदर भाई रख दिया है। अभी मुझे लगता है कि भाई साहब ये ट्रेन को मेरे को गाइस पीछे पीछे जा रहे हो अंडा रखने के साथ ही, मुझे पता नहीं क्यों, लेकिन भाई साहब यहाँ पर वो ट्रेन गाइस जा चुकी है, आप देख सकते हो। और अभी होने वाली है भाई साहब आइस गॉड और लावा गॉड की फाइट, और उसमें गाइस आइस गॉड जीतना चाहिए, यही मेरी भाई साहब बहुत दिल से चाह है। और इधर से जो है मैं फटाफट से भी निकल जाता हूँ और देखता हूँ आइस गॉड और लावा गॉड की फाइट। तो यहाँ पर जो है ना भाई साहब आइस गॉड आती, लावा गॉड भाई साहब यहाँ पर गिर चुका है और मर चुका है। और मैं भी भाई साहब अपने पुलिस स्टेशन में आ चुका हूँ। तो आज की अगर वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then be safe.